इसमें क्या क्या बदल जाएगा धेखो यह जो बात में देखों एक ना फिस्त साल बाद क्या क्या चेंज Remember फिल्मों में गाउं में ना दियों में और स्कूलों मेंSchirm जाएंगी ओढ़िया अवैंगा की हालतों में काफी सुधार हो जाएगा मतलब की हालतों में काफी सुधार आएगा डा मैं सभी सुधाय उपलब़्त होने लगेंगा जो कि अभी सब्ध situation 5 साल बाद हमारी परिचित नदी में जल सतर कम हो जाएगा और इसका पानी भी परदुष्टित हो जाएगा यह जो हमारी परदुष्टित नदी है उसमें पानी कम हो जाएगा और वो परदुष्टित हो जाएगी स्कूल काफी विक्षित हो जाएगे और कापी पर काम कम हो जाएगा यह जो कापी पर हम काम करता है वो कम हो जाएगा नेक्स्ट इस था है होगा था पास्त की बात और यह है प्रेजेंट की और वो होगा भविश्य की फ्यूचर की प्रश्शन एक असिमोव की कहानी 2155 यानि भविश्य में आने वाले समय के बारे में है ये जो असिमोव की कहानी है ये भविश्य की कहानी है फिर भी कहानी में ठीक इस्तमाल हुआ है जो बीते समय के बारे में बताता है पिरुट भी इस स्टोरी में यह ठीक एस्तेमाल हुआ जो बीते समय को बताता है ऐसा क्यों कर रखाया उत्र खानी में हे शब्द का इस्तेमाल भूत काल के घट्नाओ के को बताने के लिए क्या गाया है क्योंकि यह कानि भविश्या आधार पर लिखे गई है कि यह बूच काल गटनाओं को कि यह भविश्या के आधार पर लिखे गई है ना ये कानि दिद्लीं है WILD जब मुझे बहुत डेड़ लगा मैं जब छोटा था इस रिशक से जोड़े किसी अनुभव का वर्णन करो इन यह जो यह जो यह दो लाइन है इस वाले सिर्क से कोई पैरा लिखो एक वर्णन करो जब मैं बहुत छोटा था तो मैं कमरे में अकेला नहीं रहता था क्योंकि ए मैं आजीब और सिर्क वर्णन करों ना इंट भी और से मैं अंधेरी कमरे में अकेलें नहीं रहता तूम्हें मैं शिर्षिक से एक अनुचेज लिखना है अपने सव भाव अच्छाईयां कमियां पसंद नापसंद के बारे में सोचो और लिखो इसमें शिर्षिक लिखना है जिसमें आपके सव भाव अच्छाईयां कमियां पसंद और नापसंद है इसमें लिखना है, यह किसी मैच का आखो देखा हाल, ऐसा लिखो माना ही, वह अभी तुम्हारी आखो के सामने हो रहा है, इसमें जो मैच देखा है तुमने उसको इस तरह को जो अभी तुम्हारे सामने हो रहा है, उत्रो है, मैं सीधी साधी लड़की हूँ, वह अपने से ब करती हुं उसी के साथ में का रे समानु कि लेकिन्स थोड़ी जड़ी जरूर हूं लेकिन मां जिद्धी भी हूं मुझे बाजार का खाना पीना पड़ा मुझे है यूजो बाजार में घाना सकता है संन् belki है साथ मुझे खिलना बहुत अच्छा लगत है इसके साथ मुझे खेलना भी अच्छा रगता है लेकिन मुझे घर में अकेले रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है अगर मुझे कोई घर में अकेला छोड़ दे तो मुझे वो बिल्कुल पसंद नहीं है मैंस का आखो देख्षा हाल मैश को अभी अभी देख रहा है वो बला हाल दर्ष्यक कंड की मैद्न में भीड़ भीड़ है इसे तर्ष्यक को यह वूच्छ फीलut है जिसमें मैश खेलताहे हूं में बहुत भीड़ रखिया है मुल्ग कंड खेलने के लिए बेल्कुल तयार मतलब हैं मल्लेबास बाइप मैन्ऩ है वो बिल्कुल बोल्ग ऐूदे माणने के लिए तयार है एदर उर कर, रह स्थार गेंद जीदे लेकर भागने लगा वो बुल्ग कर भागने लगा गेंद बाज ने जैसे ही गेंद फेक की बल्ले बाज ने एक जोड़ दार हिट लगाया जैसे ही जो गेंद बाज उसने जैसे ही बॉल फेकिना तो बल्ले बाज ने एक जोड़ दार हिट लगाया गेंद सीमा रेखा की तरफ जा रही है और ये चार रन ये जो गेंद है वो सीमा रेखा के बहार जा रही है और ये जो चार रन बनाए है इसके साथ ही बल्लेबाज करने वाली टीम ने मैच जीत लिया है अगले चुटियों में तुम्हें नानी के पास जाना है अगली चुटियों में तुम्हें अपने नानी जी कर जाना है कि वहां तुम क्या क्या करोगे वहां तुम जाओगे तो क्या करोगे कैसे वक्त बिताओगे इस पर क्या एक अनुछेद लिखो अपना वक्त कैसे बिताओगे इस पर एक अनुछेद लिखो तो उत्तर मैं अपनी नानी के घर जाओंगी मैं अपनी नानी के घर जाओंगी वहां मैं खेतों और बागों में घुमूंगी मैं अपनी नाना नानी से के साथ बहुत सारी बाते करूंगी मैं बकरी गाएं भैस आरी जानवर के साथ भी खेलूंगी मैं हूँ बक्री मतलब गौट गाए काउस बैस बफैलो के साथ भी खेलूंगी गोड़ी की सवारी के लावा मैं गाउं में मिलने वाली मिठाईया तथा दूसरी खाने पीने के चीजों का भर पूर आनन लोंगी गोड़ी की सवारी तो मैं करूंगी पर उसके साथ-साथ यह में मिठाईया और खाने पीने पीने चीजे मिलता है उसका मैं बहुत अननल इठाऊंगी हैं तो मैं तुम्ने जो तीन अनुछे लिखे हैं उनसे पहले का सभाओं उनसे है जो बीच चुका है जो तुमने ये तीन अनुचेद है ना जो सबसे पहला अनुचेद उसमें है कि जो बीच चुका है दूसरे में अभी की बात है और तीसरे के में बाद में घटने वाली घटना का बनना है इस वाले में बाद में जो घटना घटतेगी उसका बनना है और दूसरे में ये अभी की बाद चल रही है इस अनुचेद में इस्तमाल किये गए क्रियाओं को क्रियाओं को जहां से देखो यह बीते हुए अभी के और बाद के समय के बारे में यह जो हैं एक पास्ट एग बीतर ही समय के बारे में एक अभी के बारे में जो चल रहा है और एक है जो आएगा उसके बाद उसके बारे में को प्रेंटी एम पो